Om shanti. आज 23 oct. 2021 हम सुनेंगे अव्यक्त बाप दादा का महावाक्य। आज का ये महावाक्य बाबा ने पहले बार सुनाया है 11/11/89 में। आज फिर से हम सुन रहे हैं। आज का इस महावाक्य है, दिव्यता संगम योगी ब्राह्मणों का श्रृंगार है। ये दिव्य गुण, दिव्यता हम सब ब्राह्मण आत्माओं का श्रृंगार है। कोई अलग भूषण हमें लगाना नहीं चाहिए, यह दिव्य गुण धारण करे। आज दिव्य बुद्धि विधाता, दिव्य दृष्टिदाता अपने दिव्य जन्मधारी दिव्य आत्माओं को देख रहे हैं। यह सब हमारा टाइटल है। बाप दादा ने हर एक बच्चों को दिव्य जीवन अर्थात दिव्य संकल्प, दिव्य बोल, दिव्य करने वाली दिव्य मूर्तियां बनाई हैं। तो बाबा ने अपने ये ज्ञान द्वारा, एक एक बोल द्वारा, तो पालना द्वारा हम सबको ये मूर्ति बनाया है। दिव्यता आप ब्राह्मण योगी बच्चों का श्रृंगार है ना। एक है साधारणता, दूसरा है दिव्यता। दुनिया में दो ही बात चलता है। दिव्यता की निशानी आप सभी जानते हो ना। दिव्य जीवनधारी आत्मा किसी भी आत्मा को अपने दिव्य नयनों द्वारा अर्थात दृष्टि द्वारा साधारणता से परे दिव्य अनुभूति कराएगी। बाबा समझाते हैं ये अभी समय आया है ये सेवा करने का। हमें दृष्टि द्वारा ये उत्तम उत्तम सेवा, मनसा सेवा हमें करना चाहिए। सामने आने से ही साधारण आत्मा अपनी साधारणता को भूल जाएगी, क्योंकि आजकल के समय अनुसार वर्तमान के साधारण जीवन से मेजोरिटी आत्माएं संतुष्ट नहीं है, परेशान है, टेंशन है, डिप्रेशन में है। तो ऐसा भी हो रहा है, बहुत लोग सोच भी रहा है तो ये जीवन दे दो, ये सुसाइड कर लो। आगे चल कर के ये आवाज़ सुनेंगे कि यह जीवन कोई जीवन नहीं है, जीवन में कुछ नवीनता चाहिए। सभी चाहता है सुख हो, शांति हो। तो आने वाले दिन में सभी का ये डिमांड होगा, नवीनता चाहिए। अलौकिकता, दिव्यता जीवन का विशेष आधार है, यह अनुभव करेंगे। और अनुभूति जैसा बाबा समझाते हैं, जैसे किसी को पानी का प्यास लगता है तो वो दौड़ता है कहाँ पानी मिलेगा। तो आने वाला का दिन ऐसे दिव्यता के लिए लोग ढूंढेंगे, दौड़ेंगे और जहाँ दिव्यता मिलेगा वहाँ आकर पहुँचेंगे। कुछ चाहिए, कुछ चाहिए, इस चाहिए की प्यास से चारों ओर ढूंढेंगे, कहाँ मिलेगा दिव्यता, कहाँ मिलेगा ये शक्ति। जैसे स्थूल पानी की प्यास में तड़पता हुआ मानव चारों ओर पानी की बूंद के लिए तड़पता है ना, ऐसे दिव्यता की प्यासी आत्माएं चारों ओर अंचुली लेने के लिए तड़पती हुई दिखाई देंगी। आने वालों दिन का बाबा ने भविष्य तो दिन का बाबा ने पहले से ही हमें जानकारी दे दिया। तड़पती हुई कहाँ पहुँचेंगे? आप सबके पास, क्योंकि आपका पास भंडार है। आपका पास बाबा ने पहले से ही हमें यह वरदान देकर के रखा है, पहले से, से ही हमको सजा कर रखा है। ऐसे दिव्यता के खजानों से भरपूर बने हो। बाबा कहते आने वाला दिन तो आपको देना होगा, तो पहले से आपको रेडी करना होगा। हर समय दिव्यता अनुभव होती है, बा कभी साधारण कभी दिव्य। जब बाबा ने दिव्य दृष्टि दिव्य बुद्धि का वरदान दे ही दिया तो दिव्य बुद्धि में साधारण बात आ नहीं सकता। दिव्य जन्मधारी ब्राह्मण तन से साधारण कर्म कर ही नहीं सकता। ये हमारा ब्राह्मण का डिक्शनरी में नहीं है कोई। हमारा तन तो ये कलयुगी दुनिया में भले हैं, लेकिन बाबा का गोद में है, हम सब ब्राह्मण बन गए हैं। हमारा तन से कोई विकर्म हम कर ही नहीं सकते। चाहे देखने में लोग के लिए साधारण कर्म क्यों ना हो, दूसरे के समान आप सब भी व्यवहार करते हैं, तो व्यापार करते हो, आप गवर्नमेंट की नौकरी करते हो, तो माताएं खाना बनाती हैं, देखने में साधारण कर्म है। ब्रह्मा बाबा भी ये गोबर को तो बाबा ने मुट्ठियाँ बनाते थे, तो ये खाना पकाने के लिए तो जलानी चाहिए। तो ऐसा साधारण करते हुए भी ब्रह्मा बाबा का ऊंचा विचार था, लेकिन इस साधारण कर्म में भी आपका तो और लोगों से तो न्यारा अलौकिक दिव्य कर्म हो। लोगों का साधारण लोगों से आपका डिफरेंस होगा, अंतर होगा। आप साधारण कर्म करते हुए भी महान अंतर इसीलिए सुनाया कि दिव्य जन्मधारी ब्राह्मण तन से कोई साधारण नहीं कर्म कर सकते, मन से साधारण संकल्प नहीं कर सकते, धन को साधारण रीति से कार्यों में नहीं लगा सकते। ये बाबा ने तीन बात सच्चा सच्चा बताया है। तो क्योंकि तन मन धन तीनों के ट्रस्टी हो ना, बाबा ने ये बहुत सुंदर शब्द इस्तेमाल किया है। हम सब ट्रस्टी हैं, इसीलिए मालिक बाप की श्रीमत के बिना कार्यों में नहीं लगा सकते हो, चाहे तन हो, चाहे मन हो, चाहे धन हो। हर समय बाप की श्रीमत दिव्य कर्म करने की मिलती है, श्रीमत मिलती है। इसीलिए चेक करो सारा दिन में साधारण बोल और कर्म कितना समय रहा और दिव्य अलौकिक कितना समय रहा। कोई बच्चे कहा कहा बहुत भोले बन जाता है, चेक करते हैं लेकिन भोलेपन में, समझते हैं सारा दिन में कोई विशेष गलती तो की नहीं, बुरा सोचा नहीं, बुरा बोला नहीं, किसी को दुख दिया नहीं, लेकिन ये चेक तो करो कि दिव्य व अलौकिक कर्म किया, क्योंकि साधारण बल कर्म, साधारण बोल व कर्म जमा नहीं होता, ना मिटता है ना बनता है, ना पुराना कर्म भोग हमें मिटता है, ना कोई नया जमा होता है। वर्तमान का दिव्य संकल्प, दिव्य बोल और दिव्य कर्म भविष्य का जमा करता है। ये बैंक बैलेंस है। जमा का खाता बढ़ता नहीं है तो, तो जमा करने के हिसाब से, हिसाब में भोले बन जाता है। ऐसे भी बाबा बहुत बच्चों का उदाहरण देते हैं, तो खुश रहते हैं तो मैंने वेस्ट नहीं किया, वाणी को वेस्ट नहीं चलाया, तो संकल्प को वेस्ट नहीं चलाया, लेकिन बाबा चार्ट मांगता है सिर्फ इतने में खुश नहीं रहना, वेस्ट नहीं किया लेकिन तो वेस्ट, तो वेस्ट कितना बनाया, वेस्ट नहीं किया ठीक है, लेकिन बेस्ट कितना बनाया। तो कोई बार बच्चे कहते हैं मैंने आज किसको दुख नहीं दिया लेकिन सुख भी दिया। बाबा पूछते हैं सुख कितना दिया, दुख नहीं दिया तो इससे वर्तमान अच्छा बनाया, दुख नहीं दिया माना आज का दिन हमारा अच्छा तो अच्छा रहा, लेकिन तो सुख देने से जमा होता है ना। बच्चों को बार बार समझाते हैं वो किया वह सिर्फ वर्तमान में ही खुश हो गए हैं, आज कोई खराब कुछ नहीं किया, लेकिन जमा कितना किया। सुखदाता के बच्चे सुख का खाता जमा करना चाहिए ना। सिर्फ यो नहीं चेक करो कि दुख नहीं दिया लेकिन सुख कितना दिया। जो भी संपर्क में आए मास्टर सुखदाता द्वारा हर कर्म में सुख की अनुभूति करे, तो ये भी हमें चेक करना चाहिए ना। जब मिशनरी बाबा ने हमको दे दिया, इसको कहा जाता है दिव्यता व अलौकिकता। तो चेकिंग भी साधारण से तो गुज्झो चेकिंग करो। बाबा ने कहा जो दुनिया वाले नहीं करते हैं, आप ब्राह्मण नहीं कर सकते हो, ये मिशनरी बाबा ने आपको दिया है। हर समय यह स्मृति रखो कि एक जन्म में एक और जन्मों का खाता जमा करना है। ये बाबा ने तो स्टूडेंट को जैसे परीक्षा का पहले एक दिन को तो पाँच दिन बनाना होता है, तो इसी प्रकार एक जन्म में हमें एक और जन्म के लिए हमें जमा का खाता बनाना है। तो सब खाते चेक करो, तन से कितना जमा किया, मन के दिव्य संकल्प से कितना जमा किया, और धन को श्रीमत प्रमाण श्रेष्ठ कार्यों में लगाकर कितना जमा किया। ये तीन चार्ट हमें जरूर रखना चाहिए और अच्छे से अच्छा रखना चाहिए। जमा के खाते की तरफ विशेष अटेंशन दो, क्योंकि आप विशेष आत्माओं का जमा करने का समय इस छोटे से जन्मों के सिवाय सारे कल्पों में कोई समय नहीं मिलेगा। और आत्माओं का हिसाब अलग है।
वो तो जानते भी नहीं कर्म का गुज्ज गति, लेकिन आप श्रेष्ठ आत्माओं के लिए अब नहीं तो कब नहीं, क्योंकि आप जानते हो सतयुग में भी आपको पूर्ण कर्म करने नहीं मिलेगा, द्वापर कलयुग में भी नहीं, तो ये संगम युग ही आपका एकमात्र समय है। तो समझा क्या करना है, तो इसमें भोले नहीं बनो। बाबा का बच्चा, भोलानाथ का बच्चा भोला बन जाता है। पुराने संस्कार में भोले मत बनो, ये सीरियस सब्जेक्ट है। बाप दादा ने रिजल्ट देखी तो कितनी बातों के रिजल्ट में जमा का खाता बहुत कम है, उसका विस्तार फिर सुनाएंगे बाबा ने कहा। तो ये तो सभी स्नेहों में सब कुछ भुला करके पहुंच तो गए। तो ये था मूल मुरली का सब्जेक्ट। तो बाबा अभी एड्रेस और सबसे मुलाकात करने के लिए बाबा ने आगे बढ़ रहा है। तो अभी स्नेहों में, सभी स्नेहों में सब कुछ भुला करके पहुंच तो गए मधुबन में। बाप दादा भी बच्चों का स्नेह देखकर एक घड़ी के स्नेहों का रिटर्न अनेक घड़ियों की प्राप्ति का देता ही रहता है। बच्चे एक कदम बढ़ाए तो बाबा हजार हजार कदम का मदद बाबा करता है। तो आप सभी को इतने बड़े संगठन में आने के लिए क्या पक्का कराया? मधुबन में आने से पहले तो फॉर्म भराना होता है, पहले तो पटरानी बनना पड़ेगा। पहला बात है पटरानी बनना पड़ेगा, चार दिन ही रहना पड़ेगा। चार दिन ही रहने के लिए परमिशन है। कोई कोई सेवादारी उससे जाते हैं तो उसको ज़्यादा दिन रहने को मिलता है, तो आना जाना ही पड़ेगा। तो दादी भी कहते थे तो काम सुन गो सुन, फिर भी आपको आना है ना। तो ये सुंदर स्लोगन भी तो बहुत हमें प्रेरणा देते हैं। तो सब बातें सुनते हुए भी स्नेह में पहुंच गई हैं। ये कंडीशन तो समझ करके तो बाबा का घर में सब पहुंच गए हैं। ये भी अपना लक समझो, भाग्य समझो, जो इतना भी मिल रहा है फिर भी जड़ मूर्तियों के दर्शन के समान खरे खरे रात तो नहीं बिताते हो ना। ऐसे तिरुपति में जाओ, बड़े बड़े मंदिरों में जाओ, सारा रात खड़ा होना पड़ता है ये मूर्ति को देखने के लिए। तो बाबा ने स्मृति दिलाते हैं, तीन पैर पृथ्वी तो सबको मिली है ना, तो यहाँ भी आराम से बैठे हो ना। बाबा कहते कोई टेंशन नहीं, कोई फिक्र नहीं। अब आगे वृद्धि होगी तो सतो ही विधि भी परिवर्तन होती रहेगी। बाबा ने उस समय ही इशारा दे दिया, जैसे आज चल रहा है मधुबन जाने के लिए सहज परमिशन नहीं मिलता है, तो ये पहले से ही बाबा ने इशारा दे दिया। तो लेकिन सदैव ये अनुभव करो कि जो भी मिल रहा है ये बहुत अच्छा है, ये ड्रामा अनुसार फिक्स है, क्योंकि वृद्धि तो होनी ही है और इसको तो विधि भी परिवर्तन होना ही है, परिवर्तन भी होना ही है, वृद्धि भी होना ही है। तो सभी को आराम से खाना रहना खाना मिल रहा है ना, बाबा पूछताछ कर रहा है जैसे मेहमान को। तो बाबा का घर में हम तो सब मेहमान जाते हैं पाटरानी बनने के लिए चार दिन का, तो खाना और सोना दो चीज़ तो चाहिए। माताओं को तो बहुत खुशी होती है ना, क्योंकि बना बनाया भोजन यहाँ मिलता है। नहीं तो अपना घर में जाओ, खाना बनाओ, भोग लगाओ, फिर खाओ, तो कितना देर हो जाता है। यह बना बनाया भोग लगा हुआ भोजन मिलता रहता है, इसीलिए माताओं का तो अच्छा आराम मिल गया है। कुमारों को भी आराम मिलता है ना, क्योंकि उन्हों के लिए बड़ी प्रॉब्लम खाना बनाने का ही है। तो यहाँ तो आराम से बना हुआ भोजन खाने को मिलता है। सदैव ऐसे इजी रहो, तो घर में भी इजी रहो। तो जिसके संस्कार इजी रहने का होता है तो उनको हर कार्य सहज अनुभव होने के कारण इजी रहते हैं। तो ये भी बाबा ने बहुत सुंदर हमें इंस्ट्रक्शन दिया है। संसार संस्कार टाइट है तो सरकमस्टेंसेस भी टाइट हो जाता है। संबंध संपर्क वाले भी टाइट व्यवहार करते हैं, ज़्यादा नियम में चलते हैं तो परिवार वाले भी रोकते हैं, परिवार वाले भी टाइट व्यवहार करते हैं। टाइट अर्थात खिंचातान में रहने वाले। तो बाबा भी समझाते हैं, चारों ओर से आपका प्रॉब्लम आए और आप प्रॉब्लम से उतर जाए, तब तो बाबा कहते हैं आप नंबर वन में जाने वाले हो। तो सभी ड्रामा के हर दृश्यों को देख देख हर्षित रहने वाले हो ना, जो भी हो रहा है जिसका जीवन में वह कभी अच्छे बुरे के संस्कार में आ जाते हो ना, तो ना अच्छे अच्छे में ना बुरे में, किसी में आकर्षित नहीं होना, सदैव हर्षित रहना है। अच्छा, सदा हर कदम में दिव्यता अनुभव करने वाले और कराने वाले दिव्य मूर्तियों को सदा अपने जमा के खाते को बढ़ाने वाले नॉलेजफुल आत्माओं को सदा हर समस्याओं को तो इजी स्थिति द्वारा इजी पार करने वाले ऐसे समझदार बच्चों को अनेक आत्माओं के जीवन की प्यास को बुझाने वाले मास्टर ज्ञान सागर श्रेष्ठ आत्माओं को ज्ञान सागर बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। ऐसे हमें भी दिव्य बनाने वाले तो दिव्य विधाता बाप दादाओं को भी हम बच्चों की ओर से याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। बॉम्बे ग्रुप से मिलते हुए बाबा ने कहा, बॉम्बे निवासी बच्चे सर्व खजाना से संपन्न होना, सदा अपने को संपन्न आत्मा हो ऐसे अनुभव करते हो ना। संपन्नता संपूर्णता की निशानी है।
संपूर्णता की चेकिंग अपनी संपूर्णता से कर सकते हो, क्योंकि संपूर्णता माना सर्व खजानों से फुल है। तो संपूर्ण माना संपूर्ण हो गई हो तो आप परीक्षा दे सकते हो, कोई भी परिस्थिति आए तो। तो जैसे चंद्रमा जब संपन्न होता है तो संपन्नता उसकी संपूर्णता की निशानी होती है, तो कितना लाइट होता है, सारा आसमान तो आलोकित हो जाता है, इसमें और आगे नहीं बढ़ेगा, बस इतने ही संपूर्णता है। तो जरा भी किनारी कम नहीं होती है, संपन्न होता है। तो आप सभी ज्ञान योग धारणा सेवा सभी में संपन्न, इसी को ही संपूर्ण कहा जाता है। तो बॉम्बे ग्रुप से मिलते हुए बाबा ने ये सुंदर बात कहा, इसमें जान सकते हो कि संपूर्णता के समीप हैं या दूर हैं। संपन्न हो अर्थात संपूर्णता के समीप हो, तो सब समीप हो। कितने समीप हो? आठ तक, माला का दाना का बात बाबा ने बताते हैं, तो एक सौ तक या सोलह हजार तक, आठ की समीपता, फिर एक सौ की समीपता, फिर सोलह हजार की समीपता, ये तीन प्रकार का बात बाबा समझाते हैं। कितने समीपता वाले हैं तो यही चेक करना, मैं कहाँ तक नज़दीक आया हो। अच्छा है, फिर भी दुनिया के कोटू से आप बहुत बहुत भाग्यवान हो, तो वो तड़पने वाले हैं और आप संपन्न आत्माएं हो, प्राप्ति स्वरूप आत्माएं हो। यह खुशी है ना। रोज अपने से बात करो कि हमारे सिवाय और कौन खुश रह सकता है दुनिया में, हमारी जैसे खुशनसीब आत्मा और कोई नहीं है। तो ये भी बाबा ने हमें वरदान दे रखा है। तो यही वरदान सदा स्मृति में रखना कि समीप है, संपन्न है, संपन्न है, समीप है। अभी तो समीप तो मिलना भी हो गया। जैसे स्थूल में समीप अच्छा लगता है, वैसे स्थिति में भी सदा समीप अर्थात सदा संपन्न बनो। अच्छा, तो गुजरात और पूना ग्रुप से मिलते हुए बाबा कहते हैं सभी दृष्टि द्वारा शक्तियों की प्राप्ति की अनुभूति करने अनुभवी हो ना। दृष्टि एक विशेष सर्च लाइट है, जैसे वाणी द्वारा शक्ति की अनुभव करते हो, मुरली सुनते हो तो समझते हो ना शक्ति मिल गया, चार्ज हो गई। तो ऐसे दृष्टि द्वारा शक्तियों की प्राप्ति के अनुभूति के अभ्यासी बने हो या वाणी द्वारा अनुभव होता है, दृष्टि द्वारा कम होता है, ऐसा है क्या?
दृष्टि द्वारा शक्ति कैच कर सकते हो, क्योंकि कैच करने के अभ्यासी होंगे तो दूसरों को भी अपने दिव्य दृष्टि द्वारा अनुभव करा सकते हैं। आगे चल करके वाणी द्वारा सबको परिचय देने का समय भी नहीं होगा, वो परिस्थिति भी नहीं होगा और सरकमस्टेंसेस भी नहीं होंगे, तो क्या करेंगे? तो वरदानी दृष्टि द्वारा, महादानी दृष्टि द्वारा महादान वरदान देते रहेंगे ना, तो देना ही तो होगा, क्योंकि सारा संसार दुखी है। तो दृष्टि द्वारा शांति की शक्ति, प्रेम की शक्ति, सुख व आनंद की शक्ति सब प्राप्त होती है। जड़ मूर्तियों के आगे जाते हैं तो जड़ मूर्ति बोलती तो नहीं है ना, फिर भी भक्त आत्माओं को कुछ ना कुछ प्राप्ति होती है, तब तो जाते हैं, है? रोज नहीं लेकिन कभी-कभी जाते हैं। कैसे प्राप्ति होती है, कैसे संभव होता है, इसका भी तो बाबा ने विधि बताते हैं। उनके दिव्यता के वाइब्रेशन से और दिव्य नयनों की दृष्टि को देख तो वाइब्रेशन लेते हैं भक्त लोग। कोई भी देवता या देवी की मूर्ति में विशेष अटेंशन नयनों की तरफ देखेंगे, जाकर के मूर्ति में जाकेंगे, नमन करेंगे, नयनों की तरफ देखेंगे तो चेहरा की तरफ अटेंशन जाता है ना, क्योंकि मस्तक के द्वारा वाइब्रेशन मिलता है, नयनों द्वारा दिव्यता की अनुभूति होती है। तो कैसे होती है? तो वो तो है जड़ मूर्तियाँ, लेकिन किसकी है? आप चैतन्य मूर्तियों की जड़ मूर्तियाँ है ना। तो हम अभी पूज्य से, पुजारी से पूज्य बने हैं, तो पूज्य तो एक दिन था ना। तो यह नशा है कि हमारी ही ये मूर्तियाँ हैं, कॉपी है। चैतन्य में यह सेवा की है, तब जड़ मूर्तियाँ बनी है, लोगों ने बनाया। चैतन्य में हमने किया है, इस संगम युग में हमें करना है। तो दृष्टि द्वारा शक्ति लेना और दृष्टि द्वारा शक्ति देना, यह प्रैक्टिस करो। शांति के शक्ति की अनुभूति बहुत श्रेष्ठ है। ये भी बाबा ने कहा, तुम प्रूफ करके दिखाओ। जैसे वर्तमान समय साइंस की शक्ति का कितना प्रभाव है देखो, हम्म, छोटा बम तो उससे लेकर छोटे-छोटे साधन कितना करिश्मा दिखाते हैं, हर एक अनुभव करते हैं। लेकिन साइंस की शक्ति निकली किस, किससे निकली है? साइलेंस की शक्ति से ना। जब साइंस की शक्ति अल्पकाल के लिए प्राप्ति करा रही है तो साइलेंस की शक्ति कितनी प्राप्ति कराएगा? तो वो साइलेंस अपना है ना। तो बाप के दिव्य दृष्टि द्वारा स्वयं में शक्ति जमा करो, तो फिर जमा किया हुआ समय पर दे सकेंगे। बाप से ले लो, बाप से ले लो और समय प्रमाण सबको दे सकेंगे। अपने लिए ही जमा किया और कार्य में लगा दिया और तत्कमाया और खाया, तो इसको ब्राह्मण नहीं कहेंगे।
जो कमाते और खाकर ख़त्म कर देते हैं उनको कभी जमा नहीं होता, और जिसका जमा का खाता नहीं होता उसका समय पर धोखा मिलता है। धोखा मिलेगा तो दुख की प्राप्ति होगी। तो ऐसे ही साइलेंस की शक्ति जमा नहीं होगी, दृष्टि के महत्व का अनुभव नहीं होगा, तो लास्ट समय श्रेष्ठ पद प्राप्त करने में धोखा खा लेंगे। धर्मराज भी बाप भी धर्मराज बन जाएंगे। बाबा ने बहुत बार हमको समझाया, छोटी-छोटी बात को अभी जीवन में अप्लाई करना है। फिर धोखा खाएंगे, दुख होगा, पश्चाताप होगा, क्यों नहीं हमने किया। इसलिए अभी से बाप की दृष्टि द्वारा प्राप्त हुई शक्तियों को अनुभव करते जमा करते रहो। तो जमा करना आता है ना, जमा होने की, की निशानी क्या होगी? नशा होगा, नशा होगा। पहला बात बाबा समझाते, जैसे साहूकार लोग के चलन बैठने उठने में नशा दिखाई देती है ना, और जितना नशा होता उतना खुशी होती है। तो यह है रूहानी नशा। इस नशे में रहने से खुशी शत होती है। खुशी ही जन्मसिद्ध अधिकार है। सदा खुशी की झलक से औरों को भी रूहानी झलक दिखाने वाले बनो, ये आपका हाथ में है। तो इसी वरदान को सदा स्मृति में रखना। कुछ भी हो जाए खुशी के वरदान को खोना नहीं। खुशी जैसा खुराक नहीं, खुशी हमारा जीवन का सांस है। जैसे हार्ट हमारी चलती है तो इसी प्रकार खुशी नहीं ब्राह्मण जीवन नहीं। समस्या आएगी और जाएगी, लेकिन खुशी नहीं जाए, क्योंकि खुशी हमारी चीज है, समस्या परिस्थिति है, दूसरे के तरफ से आई हुई है, ये कोई बड़ी बात नहीं। अपनी चीज को तो सदा साथ तो रखना चाहिए ना। पराई चीज तो आएगी भी और जाएगी भी, ये पराई का चीज है, कोई ठिकाना नहीं है, लेकिन अपना चीज तो संभाल कर रखना है। परिस्थिति माया की है, अपना नहीं है। अपनी चीज को खोना नहीं है, जिसको बाबा बार बार कहते हैं खुशी खोना नहीं है। तो खुशी को खोना नहीं, चाहे यो शरीर भी चला जाए लेकिन खुशी नहीं जाए। तो ये शरीर छूटते भी तो बिंदास रहे। तो बाबा के अंतमति सोगति, तो खुशी से शरीर भी जाएगा तो बढ़िया मिलेगा, कांचन काया शरीर मिलेगा, पुराना जाएगा तो नया मिलेगा। तो गुजरात और महाराष्ट्र वाले इस महानता से सदा खुश रहना, खुशी में महान बनना। अच्छा, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक ग्रुप से मिलते हुए बाबा ने कहा, इस ड्रामा के अंदर विशेष पार्ट बजाने वाले विशेष आत्माएं हो ना, ऐसे अनुभव करते हो। जब अपने को विशेष आत्मा समझते हो तो बनाने वाले बाप सतो याद रहता है, याद सहज लगती है, क्योंकि संबंधों याद का आधार है। बाप का साथ आपका संबंध हुआ तो याद का आधार है, जहाँ संबंध होता है वहाँ याद सतो सहज हो जाती है।
जब सर्व संबंध एक बाप से हो गया तो और कोई रहा ही नहीं। एक बाप सर्व संबंध है, माता पिता बंधु सखा टीचर सदगुरु सब कुछ, साजन सखा। तो इस स्मृति से सहज योगी बन ही जाएंगे। कभी मुश्किल तो नहीं लगता। जब माया का वार होता तो मुश्किल लगता है। माया को सदा के लिए विदाई देने वाले बनो, बाबा का सत्सर्व संबंध जोड़ो। तो ये ग्रुप से बताते हुए बाबा ने कहा, जब माया को दिखाई देंगे तब बाप की बधाया बहुत आगे बढ़ाएंगे। भक्ति मार्ग में कितना बार मांगा कि दुआएं दो, ब्लेसिंग दो, लेकिन अभी बाप से ब्लेसिंग लेने का सहज साधन बाबा ने बता दिया है। जितना माया को विदाई देंगे उतनी ब्लेसिंग सतो मिलती रहेगी। परमात्मा दुआएं एक जन्म नहीं लेकिन अनेक जन्म श्रेष्ठ बनाती है। कम से कम तो हमें एक जन्म हमें श्रेष्ठ बनाती है। सदा यह स्मृति में रखना कि हम हर कदम में बाप की ब्राह्मण परिवार की दुआएं लेते सहज उठते चले। ड्रामा में विशेष आत्माएं हो, विशेष कर्म कर अपने जन्मों के लिए विशेष पार्ट बजाने वाले हो। तो साधारण कर्म नहीं, विशेष कर्म, विशेष संकल्प और विशेष बोल आपका होना चाहिए। तो आंध्र वाले विशेष सेवा यही करो कि अपने श्रेष्ठ कर्म द्वारा, अपने श्रेष्ठ परिवर्तन द्वारा अनेक आत्माओं को परिवर्तन करो। अपने को आईना बनाओ और आपके आईने में बाप दिखाई दे। आपको अपना बनाओ, आपका फेस को, अपना चेहरे को साइन बोर्ड बनाओ, ऐसी विशेष सेवा करो। तो यही याद रखना कि मैं दिव्य आईना हूँ, मुझ आईने द्वारा बाप दिखाई दे। समझा क्या करना है? अच्छा वरदान, सदा एक स्थिति के तख्त पर विराजमान रहने वाले बाप दादा के दिल तख्त नसीन भव। कितना सुंदर वरदान बाबा ने देते हैं। सभी से श्रेष्ठ तख्त बाप दादा के दिल तख्त नसीन बनना। ये दुनिया का कितना भी तख्त क्यों ना हो, लेकिन इस तख्त पर बैठने के लिए अचल अडोल एक्रर स्थिति का तख्त चाहिए। स्थिति ऐसा श्रेष्ठ बनाना चाहिए। अगर इस स्थिति के तख्त पर स्थित नहीं हो पाते तो बाप दादा के दिल रूपी तख्त पर स्थित नहीं हो सकते। इसके लिए अपने भ्रुकुटी के तख्त पर अकाल मूर्त बन स्थित हो जाओ। मैं आत्मा हूँ, बिंदु दिखाई दे रहा है अपने को। आप इस तख्त से बार बार डगमग ना हो तो बाप दादा के दिल तख्त पर विराजमान हो सकेंगे। स्लोगन है, शुभ चिंतन द्वारा नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करो। ये हम कर सकते हैं, तो बिंदास कर सकते हैं, अवश्य कर सकते हैं, तो जो बाबा चाहते हैं। तो इसलिए आज जो हम इतना सुंदर मुरली सुने हैं ब्राह्मण जीवन का, तो ये श्रृंगार ही है दिव्यता, और वरदान भी मिले हुए हैं दिल तख्त नसीन बनने के लिए, स्लोगान भी मिली हुई है शुभ चिंतन द्वारा हमें नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करना। तो आज का सामान हम लेंगे, मैं दिल तख्त नसीन आत्मा हूँ। अच्छा, Om shanti.